नीलांबुज श्यामल कोमलांगम सीता समारोपित वाम भागम पाणो महासायक चारु चापम नमामि रामम रघुवंशनाथम, नमामि रामम रघुवंशनाथम। दोस्तों, जो मनुष्य, जो मानव, जो इंसान इस भारत भूमि पर रहता है और हिंदू धर्म को स्वीकार करता है, हिंदू धर्म का अनुसरण करता है, वह भगवान श्री राम को अवश्य मानता है, अवश्य मानता है, उनको, उनके प्रति श्रद्धा रखता है। और मैं ऐसा समझता हूं कि हर घर में, हर परिवार में रामचरित मानस का जो ग्रंथ है वो मौजूद रहता है। जी हाँ, आज हम इसी ग्रंथ के बारे में चर्चा करेंगे और इस ग्रंथ के भी एक छोटे से हिस्से के बारे में हम चर्चा करने वाले हैं। जी हाँ, रामचरितमानस के बालकांड से लिया गया ram lakshman parshuram samvad के बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं। लेकिन उससे पहले हम बात करेंगे इसकी रचयिता के बारे में। बहुत से लोग ये जानते हैं कि रामायण की रचना Tulsidas जी ने की है, लेकिन ऐसा नहीं है। रामायण की रचना की है महर्षि वाल्मीकि ने और संस्कृत में है रामायण, जबकि हम जिसका पारायण करते हैं, जिसको पढ़ा करते हैं, वो है रामचरितमानस और वो है अवधी भाषा में और लिखी गई है गोस्वामी Tulsidas जी के द्वारा। तो आइए आज हम Tulsidas जी के बारे में अध्ययन करते हैं और उसके बाद में राम जी के जीवन में जो सबसे महत्वपूर्ण घटना घटी थी, सीता के साथ उनका विवाह, और विवाह से पहले जो स्वयंवर हुआ था, स्वयंवर में धनुष के टूटने के तुरंत बाद जो घटना घटी थी उसके बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं। लेकिन उससे पहले Tulsidas जी के बारे में बात करें। तो आइए सबसे पहले हम बात करते हैं Tulsidas जी के बारे में। Tulsidas जी का जन्म उत्तर प्रदेश के बांदा जिले के राजापुर गांव में 1532 ईस्वी में हुआ था और कुछ विद्वान उनका जन्म स्थान सोरो जिला एटा भी मानते हैं। Tulsidas जी का बचपन जो था वो बहुत ही संघर्षपूर्ण था और जीवन के प्रारंभिक वर्षों में ही इनके माता-पिता से इनका बिछोह हो गया था, यानी ये अपने माता-पिता से बिछुड़ गए थे, इनका बिछोह हो गया था, यानी इनके माता-पिता इस दुनिया से रुखसत हो गए थे इनको छोड़कर। कहा जाता है कि गुरु कृपा से उन्हें राम भक्ति का मार्ग मिला, गुरु की कृपा हुई और गुरु ने इनको सतमार्ग दिखाया और राम की भक्ति ये करने लगे। राम भक्ति परंपरा में तुलसी अतुलनीय है, यानी ऐसा और कोई नहीं है जिसने भगवान श्री राम की इतनी बड़ी भक्ति की है। आगे लिखते हैं कि रामचरितमानस की अनन्य राम भक्ति और उनके सृजनात्मक कौशल का मनोरम उदाहरण है। यानी रामचरितमानस को देखते ही हमें लगता है कि सच में ये भगवान श्री राम के अनन्य भक्त रहे हैं। आगे लिखते हैं कि इनके राम मानवीय मर्यादाओं के और आदर्शों के प्रतीक हैं, जिनके माध्यम से तुलसी ने नीति, स्नेह, शील, विनय, त्याग जैसे उदात्त आदर्शों को प्रतिष्ठित किया है। अर्थात जो व्यक्ति रामचरितमानस का अध्ययन कर लेता है वह सच में शील से परिपूर्ण हो जाता है, अर्थात नम्रता उसमें समाहित हो जाती है, वह नम्र बन जाता है, वह मर्यादाओं का पालन करने लगता है। आगे लिखा है इनके बारे में कि रामचरितमानस उत्तरी भारत की जनता के बीच बहुत लोकप्रिय है। जी हाँ, उत्तरी भारत में अनेक घरों में, मैं कहूंगा अधिकांश परिवारों में रामचरितमानस का अध्ययन अध्यापन नियमित रूप से होता रहता है। रामचरितमानस के अलावा इनकी और भी रचनाएं हैं। उन रचनाओं के बारे में कहा गया है कि गीतावली, दोहावली, कृष्ण गीतावली, विनय पत्रिका आदि उनकी प्रमुख रचनाएं हैं। और अवधी और ब्रज दोनों भाषाओं पर उनका समान अधिकार है, यानी इन्होंने अवधी भाषा में भी रचनाएं लिखी है और ब्रज भाषा में भी रचनाएं लिखी है। और सन 1623 ईस्वी में काशी में उनका देहावसान हो गया, अर्थात ये इस दुनिया से विदा हो गए। देखते हैं इनके बारे में और क्या लिखा है। तुलसी ने रामचरितमानस की रचना अवधी भाषा में की है और विनय पत्रिका तथा कवितावली की रचना ब्रज भाषा में की है। उस समय प्रचलित तो सभी काव्य रूपों को तुलसी की रचनाओं में देखा जा सकता है। यानी अनेक कवियों ने Tulsidas जी की रचनाएं जो है उनमें अपनी प्रतिछाएं देखी है, अर्थात उनकी नकल करने का प्रयास किया है या उनका अनुसरण करने का प्रयास किया है। रामचरितमानस का मुख्य छंद चौपाई है तथा बीच-बीच में दोहे, सोरठे, हरिगीतिका तथा अन्य छंद भी पिरोए गए हैं। आगे लिखा है कि विनय पत्रिका की रचना गेय पदों से हुई है। गेय पद क्या होते हैं? गेय पद होते हैं जिनको गाया जा सके, तो विनय पत्रिका को गाया जा सकता है। और कवितावली में सवैया और कवित्त छंद की छटा देखी जा सकती है। कवितावली जो इनकी रचना है उसमें कवित्त और सवैया ये दोनों छंद विशेष रूप से प्रयुक्त हुए हैं। उनकी रचनाओं में प्रबंध और मुक्तक दोनों प्रकार के काव्य का उत्कृष्ट रूप है। तो शुरुआत करते हैं हम रामचरितमानस के बालकांड से संकलित किया गया ram lakshman parshuram samvad।
ये घटना उस समय की है जब भगवान श्री राम और उनके चारों भाई अयोध्या में गए स्वयंवर के लिए। राजा जनक के दरबार में स्वयंवर हो रहा था, जहां भगवान श्री राम उस समय सामान्य मानव, आम आदमी जिसे हम कहते हैं, उसके रूप में थे। उनके गुरु वशिष्ठ उनके साथ में थे। वे अपने गुरु के साथ में, राम अपने गुरु के साथ में राजा जनक के दरबार में गए और वहां भगवान शिव का धनुष रखा था। उस धनुष का इतना सा करना था कि उसकी प्रत्यंचा पर डोरी चढ़ानी थी और इस कार्य के लिए बड़े-बड़े योद्धा अलग-अलग राज्यों से, अलग-अलग देशों से वहां पधारे थे। तो उन चारों राजकुमारों को भी वहां आहूत किया, आमंत्रित किया, बुलाया गया। गए वहां। हुआ यूं कि सभी राजाओं ने प्रयास किया लेकिन असफल रहे। राम ने क्या किया, जो ही उस धनुष को उठाया, प्रत्यंचा चढ़ाई और वो धनुष टूट गया, धनुष भंग हो गया। टूटा तो भगवान शिव का धनुष था और जैसे ही टूटा तो उसकी ध्वनि इतनी जबरदस्त हुई कि शिव के शिष्य परशुराम जी वहां पहुंच गए। दौड़े दौड़े राजा जनक के दरबार में आए और जब उन्होंने देखा कि मेरे गुरु भगवान शिव का धनुष किसी ने तोड़ दिया तो वो आग बबूला हो गए, क्रोधित हो गए। तो यहीं से शुरू होती है ram lakshman parshuram samvad की चर्चा। तो शुरुआत करते हैं। जब परशुराम जी वहां आते हैं और क्रोध करते हैं और पूछते हैं कि ये धनुष किसने तोड़ा, तब राम जवाब देते हैं, कहते हैं कि नाथ शंभु धनु भंज निहारा, होई के एक दास तुम्हारा। कहते हैं कि हे नाथ, हे स्वामी, शंभु धनु भंज निहारा, शंभु धनु अर्थात भगवान शिव जी का धनुष, भंजनिहारा तोड़ने वाला, वही के एक दास तुम्हारा, आपका कोई एक दास ही होगा। जब परशुराम जी ने पूछा कि ये धनुष किसने तोड़ा, तो राम कहते हैं कि हे स्वामी, ये शिव जी का धनुष तोड़ने वाला आपका कोई एक दास ही होगा, ऐसे कौन तोड़ सकता है। आगे पंक्ति में लिखा है कि आयसु कहा कहिए किन मोही, आप तो किस लिए आए हैं, कहिए किन मोही, मुझसे कहते क्यों नहीं है, क्या बात है, मुझे बताइए। तो ये बात सुन करके क्या हुआ, सुनी रिसाय बोले मुनि को ही, ये बात सुन करके रिसाय क्रोधित होकर के मुनि कौन? परशुराम जी बोले। यानी जैसे कि राम ने ये कहा कि आपका कोई दास ही होगा जिसने ये शिव जी का धनुष तोड़ दिया है, आप तो किस लिए बता रहे हैं, बताइए क्या बात है। इस बात को सुन करके परशुराम जी को क्रोध आ जाता है और फिर क्या बोलते हैं, सेवक सो जो करे सेवकाई। तुम ये कह रहे हो ना कि आपका कोई दास होगा, कोई सेवक होगा, तो सेवक तो वो होता है जो सेवकाई करे, अर्थात सेवा का काम करे। सेवक तो वो होता है जो सेवा का कार्य करे। अरि करनी करी करिए लड़ाई, अर्थात अरि शत्रु, अरि करनी शत्रुता का काम करके तो लड़ाई ही की जाती है। और तुम कहते हो कि कोई दास ही होगा, ये तो तुमने, ये तो जिसने भी भगवान शिव का धनुष तोड़ा है उसने शत्रुता का काम किया है। तो यही कहा इन्होंने कि अरि करनी करी करिए लड़ाई, यानी शत्रुता का काम करके तो लड़ाई ही की जाती है। अगली पंक्ति में क्या लिखा है, सुनो राम जय शिव धनु तोरा, सहस बाहु सम सो रिपु मोरा। यानी सुनो राम, जिसने भी शिव धनुष तोड़ा है, जय शिव धनु तोड़ा, अर्थात जिसने भी शिव जी का धनुष तोड़ा है, सहस बाहु सम सो रिपु मोरा, सहस्र बाहु के समान वो मेरा शत्रु है, सहस्र बाहु के समान वो मेरा शत्रु है। परशुराम जी ने सहस्र बाहु की भुजाओं को काट दिया था, उसने गंभीर अपराध कर दिया था। तो जिस प्रकार सहस्र बाहु मेरा शत्रु है, उस प्रकार जिसने भी शिव जी का धनुष तोड़ा है वो मेरा शत्रु है। आगे क्या लिखा है, सो बिलगाओ बिगाई समाजा, और जिसने भी धनुष तोड़ा है वो बिलगाए अलग हो जाए। बिगाए समाजा, समाज को छोड़ करके, समाज क्या है यहाँ राजाओं का समाज है, तो राजाओं के समाज को छोड़ करके वो अलग हो जाए जिसने भी ये शिव जी का धनुष तोड़ा है। न तो मारे जाए ही सब राजा, नहीं तो मारे जाएंगे सारे के सारे राजा। परशुराम जी कहते हैं कि जिसने भी, सुनो राम, जिसने भी शिव जी का धनुष तोड़ा है ना, वो राजाओं के समाज को छोड़ करके अलग हो जाए, नहीं तो सारे के सारे राजा मारे जाएंगे। न तो मारे जय ही सब राजा। आगे कहते हैं सुनी मुनि वचन लखन मुस्काने, मुनि के वचन को सुन करके लक्ष्मण मुस्कुराए। सुनी मुनि वचन लखन मुस्काने, अर्थात मुनि के वचन सुन करके लक्ष्मण मुस्काए और बोले परसु धरई उपमाने। और परसु धरई अर्थात फरसा जिसने धारण किया हुआ है, अर्थात परशुराम जी। तो परशुराम जी का अपमान करते हुए, उनका, उनकी अवमानना करते हुए बोले, क्या बोले? बहु धनुई तोरी लरिकाये, कबहु न असिर से के न गोसाई। लक्ष्मण जी कहते हैं कि परशुराम जी, हे गुरुदेव, हे स्वामी, बहु धनुई तोरी लड़काई, लरिकाई अर्थात बचपन, बहु धनुई बहुत सी धनुइयां तोड़ी हमने बचपन में, कबहु न असी रिस कीन गोसाई। हे गोस्वामी, आपने पहले कभी ऐसा क्रोध नहीं किया है, हमने बचपन में ढेर सारी धनुइयां तोड़ी है, तब तो आपने कभी ऐसा कोई क्रोध नहीं किया है।
ऐसा लक्ष्मण जी ने कहा। और ये सुनकर के आगे कहते हैं कि यही धनु पर ममता के ही हेतु, इसी धनुष पर आपका इतना प्रेम, इतनी ममता क्यों है, के ही हेतु किस कारण से है, इसी धनुष से आपका इतना प्रेम क्यों है, ऐसा कहा लक्ष्मण जी ने। आगे कहते हैं कि सुनी रिसाय कह भृगुकुल केतु, ये बात सुनते ही, सुनी सुन करके रिसाय क्रोधित हो गए भृगुकुल केतु, भृगु वंश, भृगुकुल भृगु के वंश के केतु, केतु मतलब पताका, ध्वजा स्वरूप कौन? परशुराम जी। परशुराम जी भृगु वंश में जन्मे थे, इसलिए उनको भृगुकुल केतु कहा जाता है, यानी भृगु वंश में ध्वजा के समान। तो ये बात सुन करके परशुराम जी अत्यंत क्रोधित हो गए और क्या कहते हैं लक्ष्मण को कि रेन रब बालक काल बस बोलो तो तो ही न संभार, धनु ही सम त्रिपुरारी धनु विदित सकल संसार। ये कहते हैं रे नृप बालक, अरे राजा के पुत्र, राजा के बालक, बोलो तो तो ही न संभार, तुम संभाल करके नहीं बोलते हो, अर्थात तुम्हें बोलने की तमीज नहीं है, तुम संभाल कर नहीं बोल रहे हो, बोलो तो तो ही न संभार, धनु ही सम त्रिपुरारी दोनों, त्रिपुरारी भगवान शिव, धनु शिव जी के धनुष को धनु ही बता रहे हो, धनु ही सम त्रिपुरारी धनु, यानी भगवान शिव के धनुष को धनु ही, धनु ही क्या होता है? छोटा धनुष जो होता है, बच्चे जो बचपन में खेलते हैं जिस धनुष से, उसको धनु ही कहा जाता है। तो परशुराम जी ने कहा कि तुम्हें बोलने की तमीज नहीं है, तुम संभाल कर नहीं बोल रहे हो, तुम भगवान शिव के धनुष को धनु ही बता रहे हो, धनु ही सम त्रिपुरारी धनु विदित सकल संसार, विदित यानी जानता है, सकल सारा संसार। अरे भाई जिस धनुष की महिमा को सारा संसार जानता है उसको तुम धनु ही कह रहे हो, कैसे कैसे बालक हो तुम, ऐसा कहा परशुराम जी ने। उसके बाद उसके बाद लक्ष्मण ने कहा, लक्ष्मण कैसे कैसे बार बार उनको छेड़ रहे हैं, उनको क्रोधित कर रहे हैं। लक्ष्मण कहते हैं कि लखन कहा हंसी हमरे जाना, लक्ष्मण ने हंस करके कहा, हंसी हंस करके, हमरे जाना यानी हमारी जानकारी में तो, हमारी जानकारी में तो सुनो देव सब धनुष समाना, सुनो देव हमारी जानकारी में तो सारे धनुष समान हैं, आप क्या ये शिव जी के धनुष की बात कर रहे हैं, तो हमारे लिए तो सभी धनुष समान हैं। लक्ष्मण आगे कहते हैं कि का क्षति लाभ जून धनु तोरे, का क्षति यानी क्या हानि, क्षति है यहाँ, तो क्या हानि और लाभ, जून पुराना, धनु धनुष तोरे यानी पुराना धनुष टूट जाने में क्या हानि और क्या लाभ, क्या आप इस धनुष के टूट जाने पर गुस्सा कर रहे हैं, ये तो पुराना धनुष था। देखा राम नयन के बोरे, राम ने तो नयन यानी नया, भोरे अर्थात नया समझा था, यानी राम ने तो इसको नए के भरोसे में इसको उठाया था, लेकिन ये तो पुराना धनुष था और ये पुराना धनुष टूट गया तो इसमें क्या हानि और क्या लाभ। देखा राम नयन के भोरे, अर्थात राम ने तो, बड़े भैया ने तो इसको नया समझा था, लेकिन ये तो पुराना धनुष था। आगे कहा है कि छुअत टूट रघुपति की न दोषु, इसमें रघुपति का यानी राम का कोई दोष नहीं है, ये तो छूते ही टूट गया। छुअत ही टूट रघुपति न दोषु, यानी राम का कोई दोष नहीं है इसमें, ये तो छूते ही टूट गया। मुनि बिनु काज करिए कत रोसु, हे मुनि बिनु काज बिना काम ही क्यों रोस कर रहे हैं, क्यों गुस्सा कर रहे हैं, ये तो छूते ही टूट गया, इसमें राम का कोई दोष नहीं है। आगे लिखा है कि बोले चितु परस की ओरा, चितई इशारा करते हुए, परस की ओरा फरसे की ओर इशारा करते हुए परशुराम जी कहते हैं कि रे सट सुने की स्वभावन मोरा, रे सट अरे मूर्ख, सट यानी मूर्ख होता है, कहते हैं कि अरे मूर्ख सुने की स्वभाव मोरा, तुमने मेरे स्वभाव के बारे में नहीं सुना है, अर्थात तुम मेरे स्वभाव को नहीं जानते हो। आगे कहते हैं कि बालक बोली बधो तो ही नहीं, बालक बोल अर्थात बालक समझ करके, बच्चा समझ करके, बधो तो ही नहीं, वधो यानी वध तो ही तुम्हारा नहीं, तुम्हारा वध नहीं कर रहा हूं, यानी तुम्हें बच्चा समझ करके नहीं मार रहा हूं, ऐसा परशुराम जी ने कहा। केवल मुनि जन जाड़े मोही, तुम मुझे केवल जड़ मूर्ख, जड़ का मतलब होता है मूर्ख, केवल मूर्ख मुनि की जान रहे हो, समझ रहे हो तुम मुझे, लेकिन मैं तुम्हें बच्चा समझ करके ही नहीं मार रहा हूं। बाल ब्रह्मचारी यति को क्रोही, यानी परशुराम जी अपनी तारीफ, अपना परिचय स्वयं दे रहे हैं। कहते हैं बाल ब्रह्मचारी अति क्रोधी, यानी मैं बाल ब्रह्मचारी हूं और अत्यंत क्रोधी हूं। विश्व विदित क्षत्रिय कुलद्रोही, अर्थात विश्व विदित सारा संसार जानता है, विदित जानता है कि मैं क्षत्रिय कुल द्रोही हूं, अर्थात क्षत्रिय कुल का द्रोही हूं। अर्थात राजपूत जो होते हैं, क्षत्रिय कुल वाले जो होते हैं, मैं उनका शत्रु हूं, क्योंकि अनेकों बार उन्होंने इस धरती को क्षत्रिय विहीन कर दिया था परशुराम जी ने। इसीलिए कहा है कि बाल ब्रह्मचारी यदि क्रोधी, अर्थात मैं बाल ब्रह्मचारी हूं और बहुत क्रोधी हूं और विश्व विदित क्षत्रिय कुल द्रोही, और सारा संसार जानता है कि मैं क्षत्रिय कुल का द्रोही हूं। आगे कहा कि भुजबल भूमि भूप बिनु कीनी, विपुल बार मही देवन दीनी। ये कहते हैं भुजबल अपनी भुजाओं के बल से, अपनी भुजाओं के बल से भूमि को, इस धरती को भूप बिनु कीनी, राजाओं से विहीन कर दिया था मैंने। मैं ऐसा हूं कि मैंने अपनी भुजाओं के बल से इस धरती को राजाओं से विहीन कर दिया था। विपुल बार, विपुल यानी अनेकों बार, ढेर ढेर, विपुल का मतलब ढेर सारा, तो विपुल बार यानी अनेकों बार। मही देवन दीनी, मही देवन, मही धरती, देवन देवता, धरती के देवता कौन है? ब्राह्मण। तो अनेकों बार राजाओं से वो धरती लेकर के मैंने ब्राह्मणों को दे दी थी। विपुल बार मही देवन दीनी, अर्थात अनेकों बार ब्राह्मणों को वो धरती मैंने दे दी थी। किससे लेकर के? क्षत्रियों से लेकर के, क्योंकि मैंने क्षत्रियों से विहीन कर दिया था इस धरती को अनेकों बार। आगे कहते हैं कि सहस बाहु भुज छेद निहारा, परस विलोक महीप कुमारा। हे महीप कुमार, हे राजा के कुमार, परसु विलोक अर्थात फरसे को देख। मेरे पास ये जो फरसा है ना, इस फरसे को देख। कौन सा फरसा ये? सहस बाहु भुज छेद निहारा, ये सहस्र बाहु की भुजाओं को काटने वाला, छेद निहारा अर्थात काटने वाला। हे राजा के पुत्र, सहस्र बाहु की भुजाओं को काटने वाले मेरे इस फरसे को देख। इसका प्रभाव क्या हुआ? Tulsidas जी आगे लिखते हैं कि मां तो पिता की जनी सोच बस, करसी महिष किशोर, गर्भन के अर्भक दलन, परस मोर अति घोर। परशुराम जी कहते हैं कि अपने माता पिता को चिंता में मत डाल। माता पिता की जनी यानी थोड़ा सोच बस, सोचने के लिए विवश मत कर, चिंता में मत डाल। हे महिष किशोर, अरे राजा के पुत्र, अपने माता पिता को चिंता मग्न मत कर, चिंतित मत कर। गर्भन के अर्भक दलन परस मोर अधिघोर, यानी मेरा ये जो फरसा है वो कैसा है? गर्भन के अर्भक दलन यानी गर्भ में पल रहे बच्चों को भी दलन अर्थात नष्ट करने वाला है। मेरा ये जो फरसा है वो ऐसा है कि गर्भ में पल रहे बच्चों को भी नष्ट कर डालता है। तो गर्भन के अर्भक दलन परस मोर अति घोर, मेरा ये जो अत्यंत प्रचंड फरसा है वह मेरे गर्भ में पल रहे बच्चों को भी नष्ट करने वाला है। ऐसा मेरा फरसा है।
To watch the complete video, download the Upbind Educational App from Play Store and App Store.